Hello everyone, uh, welcome to my channel. Today we are back with a new question. A load Z draws 12 kVA kilovolt ampere at a power factor of 0.856 lagging. जहाँ लैगिंग आ गया है यानी लोड किस टाइप का रहा होगा, inductive from a 120 volt RMS sinusoidal source. जो सोर्स है उसके आरएमएस वैल्यू दे रखी है 120 वोल्ट। हमें कैलकुलेट करना average power, reactive power, deliver to load, peak current और load impedance. ये सारे फैक्टर हमें कैलकुलेट करने। तो हमें पहले दे रखा जो लोड है उस पर कितनी हमारी वो पावर जा रही है, twelve kilo, twelve kilo volt ampere. ये कौन सी पावर होगी, Apparent power. यानी पहले हमें गिवन है, जो जो डेटा गिवन है उसको मैं लिखता हूँ पहले। गिवन क्या क्या है मुझे, Apparent power. Apparent power क्या होती है, ये होता है V R M S into I R M S का प्रोडक्ट, ठीक है। ये कितनी गिवन है मुझे, ट्वेल्व के वी ए, यानी twelve into thousand volt ampere, ठीक है। ये Apparent power गिवन है मुझे। नेक्स्ट और क्या गिवन है मुझे, Power factor गिवन है, यानी cos theta V minus theta I की जो वैल्यू है कितनी गिवन है, 0.856। ये हमें लैगिंग गिवन है, ठीक है। लैगिंग यानी इसकी वजह से क्या हो गया, Inductive load. लोड के हमने नेचर बता दिया देख के। तो Power factor दे रखा, यहाँ से theta V minus theta I निकाल लो, वो कितना हुआ, कोस इनवर्स 0.856। तो ये theta V minus theta I कितना आ जाएगा, इसको जब कैलकुलेट करेंगे ये आएगा 31.13 इतने डिग्री। और क्या गिवन है मुझे, 120 वोल्ट आरएमएस वैल्यू, तो वी आर एम एस मुझे गिवन है, इसको मैं फेजर में लिखता हूँ तो 120 at an angle of 0 degree इतने वोल्ट। हमें बताना average power, reactive power deliver to load, ठीक है। तो Average power क्या होता है, पहला पार्ट है हमारा, Average power निकालनी है। Average power यानी Real power, ये क्या होता है, V R M S into I R M S into power factor cos theta V minus theta I. तो यहाँ पर वी आर एम एस दे रखा 120 at an angle of 0 degree, I R M S कितना दे रखा है मुझे अभी, मुझे अब देखो आई आर एम एस तो मुझे नहीं पता अभी, आई आर एम एस तो मुझे नहीं पता, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे ध्यान से देखो एक चीज़ देखो, अभी हमें आई आर एम एस तो आपको पता ही नहीं है, तो अब मुझे क्या गिवन है, वी आर एम एस और आई आर एम एस की वैल्यू कितनी गिवन है, यहाँ पे V R M S into I R M S की वैल्यू कितनी गिवन है, ट्वेल्व की भी, तो मैं उसको यहाँ पर रख दूंगा, तो ट्वेल्व इंटू वन थाउजेंड और cos theta V minus theta I वो कितना गिवन है, यानी power factor 0.856।
तो ये कितना आ गया, इसको जब कैलकुलेट करेंगे तो ये Average power है वोल्ट में आएगी, ठीक है। तो ये कैलकुलेट होकर आएगा ten point two seven two kilo watt, इतने किलो वाट, ठीक है। सेकंड पूछा हमसे इसी में reactive power, तो reactive power के लिए क्या करेंगे, बस V R M S into I R M S, यहाँ पे क्या होता है sine theta V minus theta I, ठीक है, इसलिए हमने एंगल निकाला था यहाँ पे। तो यहाँ पे V R M S I R M S की वैल्यू मुझे पता ही है कितनी है, twelve into thousand sine theta V minus theta I कितना आता है थर्टी वन पॉइंट वन थ्री। तो ये सोल्व होके आएगा, ठीक है। इसको हम कहते हैं पी, ये ध्यान रखना, इसको कहते हैं हम क्यू से। तो इसका, इसकी जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी sixty two point sorry six point two zero four, ठीक है। इतने ये reactive power है, इसकी यूनिट क्या होती है, ये किलो वोल्ट एम्पियर रिएक्टिव, ठीक है, केवीआर में आती है इसकी यूनिट। ये निकाल लिया हमने Average power यानी Real power और reactive power. हमसे पूछा गया next peak value of current and load impedance. अब यहाँ से peak current की वैल्यू कैसे निकालेंगे, नेक्स्ट देखो। तो पहले हम क्या करते हैं, पहले इसको Complex power के फॉर्म में चेंज कर लेते हैं, यानी P plus, ये लैगिंग है तो P plus जे क्यू आएगा, ठीक है। अगर अगर लीडिंग होता तो J नेगेटिव हो जाता है यहाँ पे, यानी P माइनस जे क्यू आता। तो P की वैल्यू आई है, ये सब दोनों किलो में ही है तो कोई दिक्कत नहीं है, two point seven two plus J six point two zero four, किस में लिखेंगे, इसकी यूनिट क्या होती है एस की, यानी Complex power की, किलो वोल्ट एम्पियर। तो ये आ गया। नेक्स्ट और क्या पूछा, इसको चेंज कर लो अगर फेजर में, फे, सॉरी हाँ इसको फेजर में चेंज करेंगे तो क्या आएगा ten point two seven two, इसको मैं एक सेकंड कर रहा हूँ, टेन पॉइंट टू सेवन टू का square plus six point two zero four का स्क्वायर, देन इसका अंडर द रूट, ये आ जाएगा ट्वेल्व। इसका एंगल फाइंड करते हैं, एंगल आएगा इसका tan inverse six point zero four, six point two zero four divide by ten point two seven two, इसका एंगल आ जाएगा थर्टी वन पॉइंट वन थ्री, ठीक है। तो हमने देखा जो, जो उसका Power factor का एंगल होता है वही Complex power का भी एंगल होता है, ठीक है, ये आगे से ध्यान रखना।
तो एस की वैल्यू आ गई। तो एस जो होता है यहाँ पे मैं एक बार बता दूं क्या होता है, V R M S into I R current की का क्या लेते हैं, कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट लेते हैं, ठीक है। तो वी आर एम एस आ चुका, एस की वैल्यू पता है, मैं वी आर एम एस पता, तो आई आर एम एस का कॉन्जुगेट इक्वल्स टू कितना आ जाएगा, वी आर जो एस से ये आया twelve thirty one point one three और वी आर एम एस हमें गिवन था ही one twenty at an angle of zero degree, ठीक है। तो जब इसको क्या करेंगे, ये किसमें आएगा, ये तो हमारा किलो किलो में था, ठीक है, ये था हमारा किलो वोल्ट एम्पियर में, मैं इसको चेंज कर ले रहा हूँ वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई करके, ठीक है। अब ये यूनिट में चेंज हो चुका, तो वन ट्वेंटी से इसको ये इससे टेन टाइम्स कैंसिल और टेन से ये हंड्रेड बचेगा और ये बचा एंगल thirty one point one three. ये आ गया करंट की जो ये आर एम एस वैल्यू है उसका एक साइड कॉन्जुगेट दे रखा है, तो हमें चाहिए करंट की क्या चाहिए, आर एम एस वैल्यू चाहिए। तो मैं क्या करूंगा, किसी नंबर का दो बार कॉन्जुगेट ले लो वो तो कॉन्जुगेट खत्म हो जाता, तो इसका कॉन्जुगेट लूंगा तो इसका कॉन्जुगेट खत्म, और कॉन्जुगेट इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, मैंने बताया जो अभी एंगल हो उसके आ, उसके सामने का साइन अपोजिट कर दो, ये प्लस का तो माइनस का हो जाएगा, ठीक है। अगर माइनस का होता तो प्लस का हो जाता, बस इतना करना, ठीक है। ये किसमें आएगी, एम्पियर में। अगर यहाँ पे किलो चेंज में नहीं करते तो किसमें आती, किलो एम्पियर में, ठीक है। अगेन नेक्स्ट I R M S की वैल्यू आ चुकी है, हमसे पूछे गए है क्या पीक वैल्यू ऑफ करंट, तो पीक और आर एम एस में क्या होता है relation, I R M S equals to क्या होता है, I M upon root two, यानी I am जो होगा हमारा कितना आ जाएगा, रूट टू से इसमें मल्टीप्लाई कर दो, तो इसकी आर एम एस वैल्यू है हंड्रेड रूट टू, तो ये आ जाएगा सोल्व होके one forty one point four ampere, ठीक है। नेक्स्ट और क्या पूछा, लोड impedance. तो लोड impedance निकालने के लिए हम क्या करेंगे, लोड impedance ये बी पार्ट था, सी निकालेंगे अब। लोड impedance, impedance वो था Z, यानी V अपॉन, इस बार आर एम एस वैल्यू देखें तो हम आर एम एस वैल्यू यूज करेंगे, तो वी आर एम एस है one twenty at an angle of zero degree. I R M S कितना आया अभी, आई आर इसका निकालेंगे आर एम एस यहाँ पर hundred at an angle of minus thirty one point one three, ठीक है। तो ये Z कितना आ जाएगा, इसका आ जा, इससे हंड्रेड से इसको डिवाइड करो वन पॉइंट टू, और ये एंगल ऊपर जाके क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ठीक है, इसको चेंज कर दो अगर चेंज करना तो ये जाएगा 1.2 cos 31.13 plus J 1.2 sine 31.13। इसको जब चेंज करके आएगा तो ये आएगा, इसको मैं एक बार चेंज कर देता हूँ, ठीक है, 1.2 मल्टीप्लाई बाय cos 31.13, ये आ जाएगा 1.03 plus J next 1.2 sine 31.13, ये आ जाएगा 0.62। ठीक है, तो इतना आ गया। अब क्या करेंगे, ये, ये देखो मैंने पहले कहा था लोड जो आएगा इंडक्टिव आएगा, देखो यहाँ पे वही आया। ठीक है, तो अब ल-, इन, आ चुका है ये, इसकी यूनिट क्या होगी, ओम। तो सारे पैरामीटर हमने वन बाय वन कैलकुलेट कर लिए। इसी टाइप से मैंने कहा कोई भी दो पैरामीटर गिवन है, अगर हम उससे रिमेनिंग जितने पैरामीटर होंगे सारे फाइंड कर सकते हैं। इसी टाइप से सारे फैक्टर कैलकुलेट किया जा सकते हैं, जितने भी हमें पैरामीटर होंगे सारे कैलकुलेट किया जा सकते हैं। ठीक है, तो इसी टाइप से हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Okay, thank you.